वो हिंदुस्तानी जिससे गणित भी घबराता था, जिससे एक हिंदू धर्म की देवी संख्याओं की भाषा में बातें करती थी। कम आयु में ही अपने शिक्षकता को अपने गणित के सूत्रों से भौचक्का कर देने वाले महान बालक का नाम था Ramanujan. हाँ, वही महान गणितज्ञ Shreenivas ramanujan, जिनके बारे में कहा जाता है कि वे अनंत संख्या इन्फिनिटी को भी जानते थे। Ramanujan ने अपने चिर जीवन काल में गणित के तीन हजार आठ सौ चौरासी प्रमेयों का संकलन किया, जिसमें से अधिकांश प्रमेय गणितज्ञों द्वारा सही सिद्ध किए जा चुके हैं। Ramanujan की गणित में विलक्षण प्रतिभा को देखकर उनके करीबियों को यह विश्वास हो गया था कि एक दिन वे गणित में रसूख कायम करेंगे। उन्हें किसी भी तरह का विशेष प्रशिक्षण नहीं मिला, फिर भी उन्होंने विश्लेषण, संख्या सिद्धांत, इन्फिनिटी सीरीज जैसे क्षेत्रों में प्रखर योगदान दिए। हार्डी और Ramanujan गणित के इतिहास में एक ही सिक्के के दो अलग-अलग पहलू है। प्रोफेसर हार्डी हो या Ramanujan, दोनों का जिक्र एक दूसरे के किरदारों के बिना खत्म होना भी असंभव है। स्वभाव और जीवन शैली से दोनों एक दूसरे से बहुत ही अलग थे। Ramanujan भगवान में आस्था रखते थे तो हार्डी नास्तिक थे। Ramanujan बारहवीं फेल थे जबकि हार्डी कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय से पढ़े हुए थे। Ramanujan अंतर्ज्ञानी थे, मौलिक थे, अंक उनके मित्र थे, वे उत्तरों को महसूस कर सकते थे, वहीं हार्डी तर्क पर विश्वास करते थे। उनके लिए किसी बात पर उसे बिना सिद्ध किए विश्वास करना नामुमकिन था। मगर बात जब गणित की आती थी, दोनों एक दूसरे के पूरक बन जाते थे। हार्डी और Ramanujan उस दौर के किरदार हैं जब गणित में इंग्लैंड का स्तर जर्मनी से सालों पीछे था और भारत का स्तर इंग्लैंड से सदियों पीछे था। इसीलिए हार्डी के लिए यह समझ पाना मुश्किल हो रहा था कि एक बारहवीं फेल भारतीय जिसके पास कोई गणित की तालीम नहीं, कैसे वे गणित के सवालों को इतनी आसानी से हल करता है, वे भी खुद के बनाए सूत्रों के दम पर। एक बार दोस्त के रूप में हार्डी ने रामानुज से पूछा कि आपके गणित के सूत्रों का रहस्य क्या है। तब Ramanujan ने उत्तर दिया, नामगिरी देवी, मेरी कुल देवी, वह संख्याओं की भाषा में मुझसे संवाद करती है। जब मैं सोता हूँ, जब मैं प्रार्थना करता हूँ, वह मेरी जीभ पर गणित के सूत्र रख देती है। इतना सुनते ही हार्डी Ramanujan को आश्चर्य से देखने लगे। तब Ramanujan ने कहा कि मुझे पता है शायद आप मेरी बातों का यकीन नहीं करेंगे, लेकिन यदि आप मेरे सच्चे दोस्त हैं तो आपको पता होना चाहिए कि मैं आपसे सच कह रहा हूँ। मेरे लिए गणित के उस समीकरण का कोई मतलब नहीं है जिससे मुझे ईश्वर का विचार न मिले। आगे हार्डी कहते हैं, पर मैं भगवान पे विश्वास नहीं करता। प्रति उत्तर में Ramanujan कहते हैं, तो आप मेरी बातों पर भी विश्वास नहीं करेंगे। मात्र बत्तीस वर्ष की आयु में मृत्यु। दरअसल इंग्लैंड पहुंचने के कुछ ही दिनों से Ramanujan को वहां का खान पान और जलवायु रास नहीं आ रही थी। वे शुद्ध शाकाहारी थे और वे प्रथम विश्व युद्ध का दौर था जब इंग्लैंड में सब्जियों की भारी किल्लत हो गई थी।
साथ ही नए माहौल में वे खुद को अकेला महसूस करने लगे थे। अश्वेत होने के कारण अंग्रेज उनके साथ सौतेला बर्ताव करते थे। इन्हीं कारणों से तंग आकर एक समय उन्होंने आत्महत्या का भी प्रयास किया था। कुपोषण के कारण उनका स्वास्थ्य दिन ब दिन गिरता जा रहा था। परिणाम स्वरूप उनके शरीर में विटामिन की कमी हो गई और डॉक्टरों की सलाह पर उन्हें वापस भारत लौटना पड़ा। भारत लौटने के बाद भी Ramanujan गणित के शोध कार्य में पुनः लग गए, मगर इस बार स्वास्थ्य ने उनका साथ नहीं दिया और 26 अप्रैल 1920 भारतीय के इस महान गणितज्ञ का निधन हो गया। ये कहानी आपको कैसी लगी कृपया कमेंट करें। jay hind.